उत्तर प्रदेश के फत्यपुर्जिले के कलेक्ट्रेट पहुंचे आज यादाव महासभा के लोगों ने जहासी के पुस्पेंद यादाव का फरजी एंकाउंटर करहत्या किये जाने के मामले में डियम के माध्यम से राजपाल को ग्यापन बेजकर दोसी पुलिस करमियों के खिलाव कारवाई किये जाने की मांग किया है वहीं एडियम को ग्यापन देकर जमकर विरोध प्रदर्शन किया गया कोई जादा सबा के अध्यक्ष की माने तो प्रदेश सरकार इन दिनों यूपी में फरजी एंकाउंटर करवा निर्दोसों को मरवा रही है वहीं जहासी क पुस्पेन यादों की भी फरजी एंकाउंटर करवा करके हत्या करवा दिया है जिसके विरोध में आज पूरा यादो समिदा एकत्र हो गया है और सरकार की इस फरजी एंकाउंटर का विरोध कर रहा है दोसी पुलिस कर्मियों के खिलाफ कारवाई किये जाने की मांग की ज कि दाले पिछोरों की हत्या की तो कोई घिंती नहीं है हमारा समाज सुरच्छित नहीं है अभी तीन दिन पहले पुस्पेंद यादो जासी जन्पद में धर्वेंजिंग चौहान मोट इस्पिटर जिनके दम पर पुस्पेंद यादों का इनकाउंटर करा दिया गया क्या मांग कर रहे हैं हम लोगों की मांग है उनके खिलाब मुकदमा लिखा जाए और जब तक मुकदमा नहीं लिखा जाएगा आज तो ये छोटा सा धरना था इसके बाद एक बड़ा अखिल भारतवर्थी यादो महासबा के बैनल करे इसी कलेक्टेड में घेडे कर काम करू जो जिला धर्चा जहाती का उसकी टेप पूरे मुबाइल में है वारे लोग जानते हैं अफ्टी का साला है जो दरोगा है उसके लिए कम से कम उसको इतनी सजा दी जाए कि वह कभी सोट न पाऊ जो आज पुस्पंदर यादों की कितनी उम्र है उसकी पत्नी के पहिला बच हुअ सारे मोधी योगी के थिसराएं पिससारे पर हो रहा है इतनी यादों की हत्याएं हो रही है पिछलों की हत्या हो रहे है he रश्चा नहीं है जो उनके कहने पर नहीं है उनकी जवरान हथा कि वर्तमान सरकार कानून वे वस्तवाबिया में क्या हो उत्ती गंदी है कि पूरे देज्ट में लोग उप गए हैं अगर मजिकी वजह जीत लेते हैं नहीं कुछ नहीं है इनको कोई वास्ता विलकुं क्या नाम एपका? केट की जिन्यादो